C I E T N C E R T के ज़रिए पेश है। सफ़ा नंबर चौदह, Sabaq-3, Guftgu Ke Aadab।
आज नाजिया स्कूल से घर आई तो कुछ खामोश खामोश थी। उसने घर में दाखिल होकर रोज की तरह सलाम किया और कमरे में चली गई। वहां जाकर उसने जूते उतारकर एक कोने में रखे, स्कूल के कपड़े यानी यूनिफॉर्म बदलकर घर के कपड़े पहने, फिर मुंह हाथ धोकर दस्तरखान बिछाया। नाजिया की बड़ी बहन सफिया बावर्ची खाने से खाना लेकर आ गई और दस्तरखान पर खाना लगा दिया। इसी दौरान अम्मी भी आ गईं। खाना शुरू करने से पहले उन्होंने नाजिया की तरफ देखा और कहा,
क्या बात है बेटी, तुम इतनी उदास और खामोश क्यों हो?
सफिया,
अम्मी, ये आपको नखरे दिखा रही है। क्लास में किसी से लड़कर आई होगी, वहां तो कुछ बोली नहीं, यहाँ आपको परेशान कर रही है।
अम्मी जान।
सफिया, ये तुम छोटी बहन से किस तरह बोल रही हो? बजाय उससे कुछ पूछने के तुम उसे छेड़ रही हो। क्या बड़ी बहनें छोटी बहनों से ऐसी ही बात करती हैं? जब तुम छोटी बहन से इस तरह बातें करोगी तो वो तुम्हारा अदब कैसे करेगी?
सफिया।
मुझसे गलती हो गई अम्मी, मुझे माफ़ कर दीजिए।
फिर सफिया ने नाजिया को मनाने की कोशिश की। अम्मी जान।
बेटी, बातचीत के कुछ आदाब हैं जिनका हमेशा ख्याल रखना चाहिए। बात भी मौका और वक्त देखकर कहनी चाहिए। गुफ्तगू के दरमियान बात काटना बुरी बात है। जब तक दूसरे शख्स की बात ख़त्म ना हो जाए, हमें अपनी बात शुरू नहीं करनी चाहिए। अगर कोई ज़रूरी बात कहनी भी हो तो पहले कहिए माफ़ कीजिएगा, फिर अपनी बात कहिए। बग़ैर सोचे समझे बोलना अच्छी बात नहीं है। सफ़ा नंबर पंद्रह।
सफिया ने कहा।
अम्मी, गुफ्तगू के कुछ और आदाब भी बताइए ताकि हमें बातचीत करने का ज़्यादा सलीका आ जाए।
अम्मी जान ने कहा।
बेटी, बातचीत के दौरान गुस्सा करना और अपनी तारीफ़ आप करना गुफ्तगू के आदाब के ख़िलाफ़ है। किसी के अकीदे, मज़हब या बुज़ुर्गों के बारे में कोई गलत बात नहीं कहनी चाहिए। अपने से छोटों से बात करते वक्त मोहब्बत और नरमी से पेश आना चाहिए। उनकी गलती पर सबके सामने बुरा भला कहने के बजाय उन्हें अकेले में समझाना अच्छा है।
सफिया ने कहा।
अम्मी, मैं आपसे वादा करती हूँ कि मैं इन तमाम बातों का ख्याल रखूँगी।
एक, लफ्ज और मानी।
गुफ्तगू।
बातचीत।
आदाब।
अदब की जमा यानी बात कहने या काम करने का मुनासिब तरीका।
सलीका।
शऊर, तमीज़।
तारीफ़ करना।
खूबी बयान करना।
अकीदा।
यकीन, एतक़ाद। दो, गौर कीजिए।
बात मौका और वक्त देखकर करनी चाहिए।
गुफ्तगू के दौरान बात काटना मुनासिब नहीं होता।
बगैर सोचे समझे बोलना अच्छी बात नहीं है।
किसी के अकीदे, मज़हब या बुज़ुर्गों के बारे में कोई गलत बात नहीं कहनी चाहिए। सफ़ा नंबर सोलह। तीन, सोचिए, बताइए और लिखिए।
अलिफ। नाजिया ने घर आकर सबसे पहले क्या किया?
बे, दस्तरखान पर खाना किसने लगाया?
जीम। बातचीत के आदाब किसने किसको बताए?
दाल, बातचीत के बेहतर सलीके के लिए हमें किन किन बातों का ख्याल रखना चाहिए? चार, दिए गए जुमलों को मुनासिब लफ्ज़ से पूरा कीजिए।
अलिफ। नाजिया ने घर में खाली जगह रोज की तरह सलाम किया।
जाकर या दाखिल होकर,
बे। मुँह हाथ धोकर दस्तरखान खाली जगह।
बिछाया या उठाया,
जीम। तुम इतनी खाली जगह और खाली जगह क्यों हो?
खुश या उदास और खामोश या मायूस,
दाल। अम्मी, ये आपको खाली जगह दिखा रही है।
नखरे या गुस्सा,
हे, बेटी, बातचीत के कुछ खाली जगह हैं जिनका हमेशा ख्याल रखना चाहिए।
सलीके या आदाब। पाँच, दिए गए हुरूफ को मिसाल के मुताबिक मिलाकर लिखिए।
मिसाल, गाफ, फे, ते, गाफ, वाव। गुफ्तगू।
अलिफ, सीन, काफ, वाओ, लाम। खाली जगह।
खे, अलिफ, मीम, वाव, शीन। खाली जगह।
दाल, अलिफ, खे, लाम। खाली जगह।
ऐन, अलिफ, मीम। खाली जगह।
शीन, रे, वाओ, ऐन। खाली जगह।
मीम, ऐन, अलिफ, फे। खाली जगह।
सफ़ा नंबर सत्रह। छः, यहाँ खानों में दिए हुए वाहिद की जमा और जमा के वाहिद बनाइए।
वाहिद। कमरा, तारीफ़, कपड़ा, अदब।
जमा, बहनें, जूते, अकेले, नखरे। सात। मिसाल के मुताबिक लफ्ज़ों के हर्फ अलग अलग करके लिखिए।
मिसाल, तारीफ़, ते, ऐन, रे, छोटी ये, फे।
सलीका,
वादा,
माफ़।
बदतमीज।
आठ। किसने किससे कहा, बताइए।
अलिफ, ये आपको नखरे दिखा रही है।
बे, ये तुम छोटी बहन से कैसे बोल रही हो?
जीम, मुझसे गलती हो गई अम्मी, मुझे माफ़ कर दीजिए।
दाल, गुफ्तगू के कुछ और आदाब भी बताइए। नौ, दिए हुए लफ्ज़ों के मुतज़ाद लिखिए।
आज,
वहाँ,
बड़ी,
बहन,
अम्मी,
शुरू,
उदास,
लड़की,
परेशान,
नरमी। सफ़ा नंबर अठारह। दस, खुशखत लिखिए।
गुफ्तगू,
दस्तरखान।
नखरे,
गलती।
तारीफ़।
इसी के साथ ये Sabaq यहीं पर ख़त्म हुआ। अभी आप सुन रहे थे Sabaq-3 Guftgu Ke Aadab। समय रिकॉर्डिस्ट बटीलैंग लिंगदोह, समय फनकार परवेज़ गौहर और शिमाइला परवेज़। एडिटिंग हिदायतकार और तख्लीककार विमलेश चौधरी। पेश करदा C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.